तो गाइस, अगर आप अपने घर को रेनोवेट करने का सोच रहे हैं या फिर आपका नया घर बन रहा है उसमें प्लास्टर हो चुका है, तो अगर आपको अपने घर में लग्जरी फील देनी है और आप अपने पॉकेट बजट को थोड़ा सा एक्सपेंड कर सकते हैं, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा हमेशा पीओपी ही लगाएं घर के अंदर, putty ना लगाएं, क्योंकि जो फिनिशिंग पीओपी से आ जाएगी वो putty से नहीं आ पाएगी। मैं आपको कुछ फोटोज दिखाता हूं, आप कमेंट में बता सकते हैं कि कौन सी फोटो में पीओपी पनिंग है या कौन सी फोटो में putty फिनिश है। तो आज का टॉपिक हमारा वीडियो का यही होने वाला है कि पीओपी ही क्यों लगानी चाहिए हमें Interior में। अब सबसे पहला जो पॉइंट है हमारा वो है फिनिशिंग। देखो, जो फिनिशिंग हमें पीओपी दे सकता है वो putty कभी नहीं दे सकती है। अगर कोई कॉन्ट्रैक्टर बोलता है कि नहीं putty में भी वो फिनिशिंग आ जाएगी, तो वो एक मिथ है, ऐसा नहीं है पॉसिबल। अनटिल उस पेंटर के पास कम से कम 30-35 साल का एक्सपीरियंस ना हो, जो कि अब मिलना काफ़ी मुश्किल है। पहले शायद हो भी सकता था, बट मैंने इतने प्रोजेक्ट्स कर लिए, मुझे नहीं लगता है पॉसिबल है। तो पीओपी से आप कभी उसको टच करेंगे या फिर अगर, तो मैं कोशिश करूंगा कि अपनी वीडियो में जिसमें मैं पीओपी पनिंग कर रहा हूँ तो मैं उसमें आपको वो एग्जाम्पल की तरह दिखा सकूं। लेकिन पीओपी को जब आप फील करोगे, उसको टच करोगे, तो उसमें फिनिशिंग जो निकल के आएगी वो ऐसी फिनिश होगी बिल्कुल रिच एंड स्मूथ, जैसे कि आप कोई वेलवेट का कपड़ा टच कर रहे हो। तो जो फिनिश है putty के मुकाबले वो बहुत ज्यादा है। अगर मैं रेटिंग में बात करूं तो पीओपी की फिनिशिंग आएगी 10 में से 10, जबकि putty की फिनिश आएगी 10 में से 7 या 6 के आसपास। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो होता है अंडुलेशन। अंडुलेशन मतलब वेव्स जो हो गई। अब फोटो में आप देखिए, अब देखो फोटो में आप देख सकते हो कैसे आपको थोड़ी थोड़ी लहर दिखाई दे रही है, ये वेव्स या ये गैप्स दिखाई दे रहे हैं। ये putty में ही आते हैं, ये पीओपी में कभी नहीं आते। लेकिन हाँ, इसके लिए भी एक अच्छा स्किल्ड मैन होना चाहिए जो इस पीओपी जॉब को भी अच्छे से कर सके। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि पीओपी के काम को चेक कैसे करना है, क्योंकि कई कस्टमर्स को पता ही नहीं होता, वो पीओपी तो करवा रहे हैं अपने घर में, पर उन्हें ये नहीं पता कि वो पीओपी ढंग से हो भी रही है नहीं हो रही है, और जबकि चार्ज आपसे बराबर लिया जा रहा है। तो जो ये वेव्स हैं, ये पीओपी पनिंग में कभी वेव्स नहीं आएंगे, एक रिच एंड स्मूथ फिनिश आएगी। मतलब आप किसी एंगल से लाइट्स को कहीं भी लगाए, कैसे भी लगाए, किसी भी एंगल से देखिए, आपको कोई भी अंडुलेशन या वेव नहीं दिखाई देगी। तो पीओपी अगेन 10 में से 10 इसको रेटिंग मिलेंगे, जबकि putty को 10 में से 6 ही मिलेंगे। नेक्स्ट जो पीओपी कराने का फायदा वो ये है कि पीओपी जो है वो थर्मल रेजिस्टेंट होती है। इसका मतलब ये हो गया कि अगर आपने घर में पीओपी कराई तो जो बाहर से गर्मी आने वाली है, जो आपके अंदर का टेम्परेचर राइज होता है, वो उसको कम से कम 2 डिग्री तक डाउन रखेगी। अगर बाहर टेम्परेचर 30 डिग्री है तो आपके रूम के अंदर जो टेम्परेचर है वो 28 डिग्री रहेगा। तो पीओपी कराने का एक ये भी फायदा होता है। एक और बोनस पॉइंट होता है जो पीओपी का होता है, वो एक फायर रिटार्डेंट मटेरियल है। फायर रिटार्डेंट का मतलब क्या कि अगर इनकेस गलती से आपके घर में कभी आग लग गई, फ्लेम्स इतनी जल्दी फैलेंगे नहीं और वॉल्स जो हैं वो आग को इतनी जल्दी कैप्चर नहीं करेगी, वो बहुत धीरे धीरे बर्न मटेरियल बर्न होना शुरू होगा। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है, देखो एक अब किसी चीज़ के फायदे हैं तो नुकसान भी होते हैं। तो वो पीओपी में जो नुकसान आता है वो होता है सेटिंग टाइम। अगर आप घर में पेंट करा रहे हो, आपको थोड़ा जल्दी है, तो putty आपका काम करवा सकती है, क्योंकि putty क्या होता है, सपोज कीजिए एक कोट हुआ तो उसके 4 से 5 घंटे में आप दूसरा कोट उस पर कर सकते हो। जबकि पीओपी चाहे गर्मी का ही टाइम क्यों ना हो, पीओपी करीब 1 दिन से 2 दिन ले लेगी, और सर्दियों का टाइम हुआ तो और ज़्यादा भी लग सकता है।
तो पीओपी जो है वो सूखने में टाइम लेती है, लेकिन अगेन अगर आपको थोड़ा सा रिच फिनिश चाहिए, लग्जरी फील चाहिए, तो थोड़ा कहीं ना कहीं तो आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ेगा। अब कुछ लोग हमसे पूछते हैं कि क्या हम पीओपी को बाहर करा सकते हैं, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आपको पीओपी को कभी भी बाहर नहीं कराना है, क्योंकि पीओपी का यही एक लूज पॉइंट है, या मैं कहूँ एक डिसएडवांटेज है कि पीओपी अगर आपने बाहर कराया तो वो पानी को लेकर फ्रेंडली नहीं होती, वो पानी को रोक नहीं सकती। अगर पानी उस पर गिरेगा तो वो अपने आप धीरे धीरे उतरनी शुरू हो जाएगी। तो पीओपी को हमेशा घर के अंदर कराएं। अब एक और जो खासियत है पीओपी की वो ये है कि पीओपी टाइम के साथ और टेम्परेचर के साथ कभी भी ना एक्सपेंड करेगी ना श्रिंक करेगी। वो जैसे आपने करके लगा दिया है पीओपी वो वैसे की वैसे ही रहेगी। तो आपके जो पेंट की लाइफ है एक तो वो बढ़ जाएगी, दूसरी चीज़ जो फील है वो हमेशा आज से चार साल बाद, तीन साल बाद, डिपेंड करता है पेंट कौन से कर रहे हैं, जो पेंट की लाइफ होगी वो हमेशा वैसा ही दिखेगा, उसमें किसी भी तरह की क्रैक्स डेवलप नहीं होंगे अनटिल अनलेस अगर आपका स्ट्रक्चर वीक ना हो या उसमें कोई इश्यूज ना हो, तो वो टाइम और टेम्परेचर के साथ कभी उसको फर्क नहीं पड़ता, जबकि पुट्टी में हेयरलाइन क्रैक डेवलप हो जाते हैं। इसमें जो स्कैम चलता है वो इस हिसाब चलता है कि जो पीओपी है उसकी मैन पावर जो है उसका थोड़ा सा स्किल होना जरूरी है, नहीं तो पीओपी और पुट्टी की फिनिश अगर किसी ने एक जैसी दे दी तो आपके जो पैसे हैं वो वेस्ट हो जाएंगे। तो पीओपी आपको मैं जब भी रिकमेंड करूंगा आप जब भी कराइए, एक तो आपका पॉकेट बजट अगर आपको सूट करता है, दूसरा आप हाई एंड पेंट यूज करने वाले हैं। फॉर मैंने इस, इससे पहले एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने बताया कि asian paints के सस्ते से सस्ते लेके महंगे से महंगा पेंट कौन सा है, वॉशेबल है या प्लास्टिक है, उसकी कवरेज कितनी होगी, बीस लीटर का प्राइस कितना आएगा, वो आप वहां देख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि पीओपी को चेक कैसे करना है, क्योंकि मैंने देखा है कि पीओपी इतनी घटिया तरीके से हो जाती है कि अनडुलेशंस उसमें स्टिल दिखती है। तो पीओपी कैसे चेक करना है वो अगली वीडियो में बता दूंगा। और पीओपी पेंटिंग के एक फायदे होते हैं, अगर आपने सीलिंग में देखा होगा कि डिजाइन जो बनते हैं तो पीओपी में मोल्डिंग से या और भी बहुत टाइप के डिजाइन आप बना सकते हो। फॉल सीलिंग में भी आप दीवार पे फॉल सीलिंग करा सकते हो। मैं आपको फोटोज में दिखा देता हूँ कि क्या क्या चीज़ें और पीओपी से हम कर सकते हैं, क्योंकि पीओपी अपने आप में ही एक ऐसा वर्जन है जिसके थ्रू आप बहुत सी क्रिएटिव चीज़ें कर सकते हो। आप कुछ अगर चाहते हो पूछना अपने घर के लिए, आप हमें वॉल पे फोटो भेजो, हमारी वेबसाइट पे फोटो भेजो या हमें मेल करो, हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट रिकमेंड करेंगे, आपको Interior का पॉइंट्स बताएंगे कि आप बेस्ट क्या कर सकते हो। टिल then guys, video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मेरा मोटिव एक है कि अगर आपका पैसा लग रहा है तो ये आपका हक है कि आपको सबसे बेस्ट चीज़ मिले। Okay guys, till then good bye and नमस्कार।